अब दूसरी बात चिंता की बात आज से दिल्ली में युवाओं का वैक्सिनेशन बंद हो गया है केंद्र सरकार ने युवाओं के लिए जितने वैक्सिन भेजे थे वो खतम हो गया है इसलिए युवाओं के वैक्सिनेशन सेंटर आज से बंद किये जा रहे हैं कुछ एक vaccine की doses बची हैं, वो कुछ एक centers में दी जा रही हैं, वो भी शाम तक खतम हो जाएंगी. कल से युवाओं के vaccination के सभी centers बंद हो जाएंगे. मुझे बेहत दुख है कि हमें vaccine खतम होने के कारण युवाओं के vaccination centers बंद करने पड़ रहे हैं. हमने केंदर सरकार को भी लिखके बताया है, केंदर से हमने और vaccine मांगी है. जैसे हमें और vaccine मिलेगी, हम फिर से ये center शुरू कर देंगे. दिल्ली को हर महीने 80 लाख vaccine की जरूरत है. 80 लाख doses की. इसके मुकाबले मई में हमें केवल 16 लाख vaccine मिली. और जून के महीने के लिए केंदर ने दिल्ली का कोटा और भी कम कर दिया है. केंदर सरकार से हमें जो चिठी आई है कि जून में हमें केवल 8 लाख vaccine दी जाएगी. मैं में 16 लाख दी थी, जून में 8 लाख देंगे. अभी तक हम दिल्ली में टोटल 50 लाख vaccine लगा चुके हैं. और दिल्ली के सभी adults को vaccine लगाने के लिए हमें धाई करोड और vaccine चाहिए. अगर इसी रफतार से दिल्ली के adults, अगर इसी रफतार से हम चले, 8 लाख vaccine हर महीने मिली, तो दिल्ली के adults को भी vaccine लगाने में 30 महीने लग जाएंगे, 30 महीने से भी ज़दा. तब तब तो ना जाने कितनी और करोणा की लहरे आएंगी, ना जाने कितने और लोगों की मौत हो जाएगी. तीसरी लहर से दिल्ली और देश को बचाने का एक ही तरीका है. कम से कम समय में अधिक से अधिक लोगों को vaccine की सुरक्षा दी जाए. बेड, ICU, oxygen, दवाई, इन सब की तयारी तो हम लोग कर रहे हैं. लेकिन करोणा के घातक असर से बचाने में vaccine ही सबसे ज़्यादा असरदार हथियार है. वैक्सिन की कमी केवल सरकार की चिंता नहीं है. आम आदमी भी vaccine के इस संकट से बहुत डरा हुआ है. कल एक अमा का फोन आया. बोली मुझे और मेरे बेटे को vaccine लगवानी है. मैंने पुछा अमा कितनी उमर है दोनों की. बोली मेरी उमर 65 साल है, मेरे बेटे की उमर 35 साल. मैंने का अमा युवाओं की vaccine तो खतम हो गई. आपको लगवा दूँगा. थोड़ा सोच के बोली अच्छा मेरे वाली vaccine मेरे बेटे को लगवा दे. वो नौकरी के लिए घर से बाहर जाता है. मैं तो बुड़ी हो गई. उसे तो आगे परिवार भी संभालना है. इसलिए उसका सुरक्षित रहना जरूरी है. यह सुनके दिल में बहुत पीडा हुई. आज vaccine की कमी की वज़े से देश में बेहत मुश्किल हालात पैदा हो गया है. अगर देश में किसी पिता, किसी बेटे, किसी भाई, किसी मा, किसी बेहन के सामने यह धरम संकट है, कि वो खुद vaccine ले या अपने परिवार के जादा दुखत बात और क्या हो सकती है? कोरोना से लोगों की जान बचाने के लिए हमें देश में vaccine की उपलबदता तुरंत बढ़ानी पड़ेगी. इसके लिए केंदर सरकार को मेरे चार सुझावें. पहला, भारती बायोटेक कंपनी जो को वेक्सिन बनाती है, वो अपनी वेक्सिन का फार्मूला दूसरी कंपनियों को देने को तयार हो गई है. देश में vaccine बनाने वाली धेरों कंपनिया है, केंदर सरकार तुरंत उन सभी कंपनियों को बुलाएं और उन्हें आदेश दे, उनसे request ना करे, उन्हें आदेश दे, कि वे सभी कंपनियां युद स्तर पर समय बद्ध तरीके से वैक्सिन बनाना तुरंत चालू करें। मैं पूरी विनम्रता से कहना चाहता हूं कि इन सभी कंपनियों को अगे लिए 24 घंटे में बुला कर ये आदेश दिये जाएं। मेरी बात को अन्यता ना लिया जाएं। इस वक्त एक एक दिन कीमती है। इसलिए मैं ये बात कह रहा हूं। दूसरा सुझाओ। सभी विदेशी वैक्सिन जितनी विदेशी वैक्सिन हैं उनको भारत में इस्तिमाल करने की तुरंत इजाज़त दी जाएं। ये भी 24 घंटे में होना चाहिए। इसमें भी बिलकुल देरी ना की जाए। और विदेशी वैक्सिन के जितने निर्माता हैं उनसे भारत सरकार बात करें। भारत सरकार ने राज्यों पे छोड़ दिया कि स्टेट्स बात करें। हर राज्य अपने अपने स्तर पे विदेशी कंपनी वानों से बात करें। ये कोई अच्छा लगता है। भारत के 36 राज्य और यूनियन टेरिट्री हर कंपनी के सामने जाके आपस में लड़ रहे हैं तो ये कंपनियां भारत सरकार को बहुत ज्यादा गंभीरता से लेंगी। और फिर भारत सरकार तो सीधे इन कंपनियों के देशों की सरकारों से बात कर सकती है ना। और भारत सरकार जब इन कंपनियों से बात करेगी तो भारत सरकार तो कई सौ करोड की वैक्सिन खरीदने की बात करेगी तो जाही रहे ये कंपनियां भारत सरकार से कहीं ज्यादा अच्छे से बात करेंगी तो भारत सरकार को इन से वैक्सिन खरीड के राज्यों में बांट देनी चाहिए तीसरा सुझाओ, कुछ देश ऐसे हैं पढ़ने में आ रहा है मीडिया में कि जिन्नोंने जरूरत से ज्यादा वैक्सिन जमा कर रखी है उनकी जनसंख्या जितनी है उसके हिसाब से उनको जितनी वैक्सिन चाहिए उससे कहीं ज्यादा वैक्सिन वो स्टोर करके बैठे है उनसे भारत सरकार को वैक्सिन लेने के लिए गुजारिश करने चाहिए और चौथा सुझाओ ये जितने विदेशी कंपनियां वैक्सिन उत्पादक हैं, उन्हें भारत में वैक्सिन उत्पादन करने की भी तुरंट अनुमती दी जाए। युवाओं की मौत हुई है और दिल्ली में इस वक्त युवाओं के कोटे की वैक्सिन खतम हो गई है